नमस्कार दोस्तों मैं विक्रम आपका स्वागत करता हूं स्टीनिस.co.in में आपको फिर से लेके आए राजधानी धरना स्थल पे जहां इको गार्डन जहां पे भरत रच्छा दल ट्रस्ट के कुछ लोगों का धरना चल रहा है तो आईए उनसे बात करेंगे क्या उनकी मांगे है किस वज़े से अच वो धरने पर बैठाई है उनके अध्यस सबसे पहले बात करेंगे मैं स्री निवास राय संस्थापक भारत रच्छा दल ट्रस्ट आज ये विश्व जनसंख्या दिवस है और इस जनसंख्या दिवस के अउसर पर हम लोगों ने सरकार से यह मांग किया है इस धरने के माध्यम से कि सरकार जनसंख्या नियंतरन के लिए कड़े कानून बनाए भारत रच्छा दल का मानना है कि बरती आबादी और घटते संसाधनों के कारण देश की अर्थ वेवस्था पर्यावरना सुरक्षित सिक्षा का अभाव गरीबी विरुज़गारी और अनेक रूपों में समस्या समाज के सामने आ रही है इस कारण भारत रच्छा दल ट्रस्ट सरकार से यह मांग करता है कि हम दो हमारा एक या हम दो हमारे दो का कानून सक्ति के साथ बनाया जाए साथ यह हम दो हमारे दो तो पहले से ही चल रहा है नहीं नहीं वो कानून के रूप में नहीं है वो नारा है सरकार ने नारा दिया था इंद्रागांधी जी के समय में जो है यह नारा आया था वी सुत्रिकार कर्म के माध्यम से लेकिन सरकार ने आज तक इस पर नीत नहीं बनाई है और नीत न बनाने का मूल कारण हम समझते हैं राजनितिक ब्यवस्था है हमारे राजनितिक किसी नकिशी रूप में ओटों को मुद्दा बना करके ओट की राजनित के तहत वो लोग जो है जनसंख्या नियंत्रन के लिए कोई कड़ी पालसी नहीं बनाना चाहते हैं इसलिए भारत रक्षादल इस राश जागरन जागरु हम लोग ने बहुत प्रयास किया अपना आपस में जन जन तक पहुंचाने का काम किया है और परिवार में सबसे ज़्यादा हम लोग ने ये प्रयास किया है कि अपना ही घर से हम शुरू करेंगे फिर इसको समाज में लाएंगे फिर उसका बाद हम लोग को एक कानुन चाहिए जो जैसा इस सुविदाओं के लिए जो हम लोग को मिल रहा है वो प्राप्त नहीं है और जन संक्या का पॉपिलेशन को कंट्रोल करने के लिए सबसे पहला घरों से हम लोग को निकलना पड़ेगा गली नुक्वीडों में न जन अस्ताक्षर अभ्यान का द्वारा करना पड़ेगा और ये कानुन सक्त होने के लिए सबसे पहला पॉलिटिकल पार्टीज को आगे बढ़ना पड़ेगा उनको तो वोट बैंक का वो बना दिया उन्होंने एक कहते हैं ना उनको चाहिए वोट उनको चाहिए दस लेकिन शिक्षा का कमी, खाने पीने का कमी और संसाधन का कमी होने का वजह से हमारा जो ये भारत है सबसे जादा पॉपिलेशन में फसे हुए और इस दल दल से उठने के लिए या दल दल से निकलने के लिए हम लोग को पुरजोर प्रयास करके ये संगटन भारत रक्षा दल टरस्ट ने ये मुहिम छेड़ा है और जब तक हम लोग को ये मुहिम छेड़ने का बाद सफलता नहीं मिलेगा तो हम लोग बार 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 हम लोगों का पस जा जाके हम लोग अपना प्रयास करेंगे कि इस population की तहट अंतराश्टियस तल से हम लोग भारत में ये कानून लागो हो जै हिन जै बारत तो जैसा कि आपने देखा भारत रच्छा दल और ट्रस्ट की जो मुहीम है कि हम दो हमारे दोग को लेकर एक कानून बनना चाहिए क्योंकि यह हवावाई बात बहुत दिनों से सरकार कर रही हो और इसके लिए सबी दलों को एक होना पड़ेगा बीवी थापा भारत रच्छा दल ट्रस्ट के महामंतरी आज भारत रच्छा दल ट्रस्ट के जन्षंकिया दियोश के सुबा अपसर पर बढ़ती जन्षंकिया को चिंतेट करती होए इसके अविहान शुरुवात की है आज तक भारत सरकार द्वारा हम दो हमारे दो का जो नीती अपनाया जा रहा है परुंतु संपूर्ण देश में ये लागू नहीं हो पा रहा है किसी धरम के मज़यच में किसी का एलाउड नहीं है किसी का हम दो हमारे दो का लागू नहीं है तो एक देश में एक कानून हो, एक देश में एक नागरिक यताफ़ चाहते हैं, कि हम दो हमारे दो ताकि population जो है, वो कंट्रोल में रहे हैं, जी हाँ, population ताकि कंट्रोल में आए, बरति जन्षंग के आद शंशाधन को जो देखते हुए, हम उतने शंशाधन में जो हम पालन कर रहे हैं उसमें भी अगर हमरा जन्षंग के ज्यादा बढ़ जाती तो हमको जो सरकार द्वारा जन्हीतकारी कारियों से जो लागू किया जा रहा है उसमें हम लोगों को नहीं मिलेगा तो ये थे भरत रच्छा दल ट्रस्ट के लोग जिनका एक माँग है कि कानून बनना चाहिए हम दो हमारे दो को लोगे जिससे पॉपलेशन जो है वो कंट्रोल में रहे और जो राजनेतिक पार्टियां है वोट बैंक के लिए इसके उपर कोई खास ध्यान नहीं देती है अग कि इसके उपर एक सकत सकत कानून बने जिससे पॉपलेशन कंट्रोल महरा रोजगार भी अराम से युवाओं को मिल सके इसी के साथ वीडियो जन्रीस अर्विन के साथ मैं विक्रम आपसे इजाज़त चाहूंगा नमस्कार ये बिलकुल फ्री है सब्सक्राइब करिए हमारे स्टी निउस चैनल को और दबाइए इस घंडे को ताकि आपको मिलती रहे हमारी ताजी खबरे